So hey guys, good afternoon दोस्तों, सब लोग कैसे हो आप सब? उम्मीद करूँगा सब बेहतर होंगे, सब अच्छे होंगे। तो एक बार फिर से स्वागत है आपका हिमाचल के खूबसूरत धुंध से भरे, हरियाली से भरे पहाड़ों में स्वागत है। तो यार अभी जस्ट अपना काम वगैरह निपटाने के बाद बस हर दिन की तरह मैं ऊपर आया था थोड़ा फ्रेश होने, और मैं सोचा दाढ़ी को भी सेट करता हूँ यार, ख़राब हो गई है फिर से। कटिंग करवाने के बाद पता ही नहीं लगता इतनी जल्दी जल्दी उग जाते हैं बाल, फिर से बराबर हो जाते हैं, सिर्फ सिर के ही नहीं बढ़ते, बाकी हर जगह सिर्फ मुंह पे बढ़ते ही रहते हैं। तो यार आज थोड़ा सा मौसम अभी ठीक है, सुबह से बारिश ही हो रही थी। मैं दिखाऊँ आपको एक बार, तो थोड़ा ख़राब जैसा है। कल मैंने आपको दिखाया था घड़ी वाला ब्लॉग, आज मैं अभी बस थोड़ा तैयार होते हैं और फिर नीचे चलते हैं, कुछ मैं आपको दिखाता हूँ अच्छा सारे भरे, थोड़ा हम घूम कर आते हैं। तो फिलहाल मुँह वगैरह हाथ वगैरह धोते हैं और थोड़ा सेट होते हैं, उसके बाद चलते हैं। तब तक एक बार आप चेक कर लो कैसा आज का हमारा मौसम है। रूम की तरफ जा रहा था मैं, तो यहाँ से अभी गैलरी से आपको ऐसा ऐसा मौसम दिखेगा, थोड़ा सा खुला हुआ है, उतना ज़्यादा अच्छे से साफ नहीं है, लेकिन हाँ बारिश अभी थोड़ी सी रुकी हुई है, तो ऐसी धुंध पड़ी है। तो चलो, तो रूम के अंदर पहुंच गया यार। बस मैं अब थोड़ा मुंह वगैरह धोता हूँ, हाथ वगैरह धोता हूँ, उसके बाद हम चलते हैं नीचे। तो आप लोग तब तक लाइक कर दो और नए हो तो सब्सक्राइब कर दो, बेल आइकन को प्रेस कर दो ताकि अगले ब्लॉग का जो नोटिफिकेशन है वो आपके पास पहुंच जाए। तब तक मैं नहाता धोता हूँ यार, उसके बाद चलते हैं, ठीक है। तो दोस्तों हाथ मुँह धोकर बस मैं तैयार हो चुका हूँ, अब चलेंगे अपन बाहर। थोड़ा जैकेट पहन लेते हैं क्योंकि यहाँ पर है थोड़ा सा ठंडा ठंड है यहाँ पे यार। मैं आपको बताऊँ, यहाँ ना अगर मौसम ख़राब होता है, बारिश हो रही होती है तो फिर ठंडा होता है, अदरवाइज़ ऐसे तो अच्छा ही होता है। पर हाँ बारिश हो रही है ना तो फिर आप ऐसे टी शर्ट में नहीं घूम सकते क्योंकि आपको ठंड लगेगी ही लगेगी। तो अब चलेंगे अपन नीचे। तो बस हमारा ऐसा ही ब्लॉग रहने वाला है आज। देखते हैं हम कहाँ तक मैं आपको घुमाने वाला हूँ। और बस तो अब चलने वाले हम जब परसों जहाँ तक मैंने आपको दिखाया था वहाँ से आके। तो बस यार अभी थोड़ा कुछ सामान लाने गया था मैं, उसको वापस होटल में पहुँचाया और अब मैं नीचे जा रहा हूँ। मौसम ठीक है ना। अब एक दिन जो जितना मैंने आपको कवर करवाया था, हम आज वहाँ से आगे जाने वाले हैं गांधी चौक तक। तो फिलहाल वहाँ से ही स्टार्ट करेंगे, अभी बंद करते हैं यहाँ पर, नहीं तो वहाँ तक पहुँचते पहुँचते मुझे टाइम लगने वाला है और फिर लंबा हो जाएगा काफ़ी, तो अच्छा नहीं होता, ठीक है। चलो गाइस ये देख सकते हो आप, काफ़ी प्यारा व्यू है ना। तो अभी मैं यहाँ पर पहुँचा, यहाँ से अब अभी काफ़ी आगे जाने वाले हैं तो लेट हो जाएगा, इसलिए जल्दी जल्दी चलते हैं। और दोस्तों एक और जानकारी मैं आपको देने वाला था यार, कल विशाल का मिंजर में प्रोग्राम है 2 बजे और लाइव है। मतलब जब तक ये ब्लॉग आएगा, ये तो शाम को 7 बजे आएगा ना, तब तक तो हो चुका होगा, लेकिन जिस जिसने नहीं देखा होगा तो देख लेना लाइव फ़ोन के ऊपर ब्लॉग। मैंने उसको वैसे कहा है कि मुझे वीडियो बनाकर सेंड कर देना, मैं डाल दूंगा, अगर करेगा तो ठीक है, वरना कोई और तो डाल ही देगा या वो खुद ही अपनी वीडियो कहीं ना कहीं से बनवा कर डाल देगा। और शायद मैं यार जा नहीं पा रहा हूँ वहाँ, मुझे यहाँ पे अकेला ही हूँ ना, तो फिर काम काज भी देखना पड़ रहा है और फिर काफ़ी सारी दिक्कतें होती है अकेले इंसान को। तो बस ऐसा ऐसा कुछ है। बाकी लाइव है कल विशाल का 2 बजे। पहले उन्होंने मना कर दिया था जब विशाल ने ऑडिशन दिया था, लेकिन फिर आज कॉल करके उसको बुलाया है कि कल आ जाना, कल आपका लाइव प्रोग्राम होगा। तो कल हो जाएगा। बहुत अच्छी बात है ये, बहुत बहुत खुशी की बात है ये। तो मैंने दिखाया था इंसान ना पीछे मेरे, तो यहीं पर है। आज हम वहाँ से आगे जाने वाले हैं। दोस्तों अब मैं उस दिन जहाँ तक आया था वहाँ से आगे निकल चुका हूँ। तो यार पहले ना जब यहाँ आगे भी मैंने काम किया हुआ है वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। तो इस तरफ ना ऊपर ये जो होटल वगैरह ये कुछ भी नहीं था किसी टाइम जब मैं यहाँ पर होता था, और अब देखो पूरा वही बड़ी बड़ी इमारतें बनी है, कुछ होटल है ये, और काफ़ी सुंदर एरिया है। यहाँ पे आगे MG कौन सा है, MGM 1 hotel है, हाँ है, देखो बोर्ड भी दिख रहा है आगे। और ये है स्नो वैली रिजॉर्ट, काफ़ी बड़ा होटल है और काफ़ी प्रसिद्ध होटल है, है ना, मतलब <laughs> समझ सकते हो आप। तो ये वो तो आपको देखने से ही लग रहा होगा यार। तो ये आगे जो आपको दिखाई दे रहा है नीचे वाइट वाइट ही है MGM 1, और ये ऊपर अशोका जो रेड येलो कलर का दिख रहा है, किसी टाइम मैंने इसमें काम किया हुआ है, मतलब बहुत पहले मैंने यहाँ पे भी काम किया हुआ है यार, ये जो ऊपर होटल है ना इसमें। तो बस अभी हम आगे जा रहे हैं, कोई सी तो बस गई तमन्ना। तो वहाँ से आगे कुछ ऐसा ऐसा है और जंगल ही है पूरा यहाँ से आगे गांधी चौक तक, लेकिन हाँ अच्छा है, मतलब रास्ता पीसफुल है, सिर्फ गाड़ियों के शोर शराबा है, बाकी कुछ नहीं है। तो बस कुछ ही दूर हम गांधी चौक से, यहाँ मैंने बालों की कटिंग कराई थी, आगे मैं आपको दिखाऊंगा सैलून भी, जहाँ उस दिन मैं कटिंग करवा के आया था, चमक के आया था, चमक। जंगलों से भरा हुआ एरिया और ये कुछ मैन वर्सेस वाइल्ड लाइफ।
अभी कुछ नया बन रहा है, पहले जब मैं होता था यहाँ भी जंगल था, अब देखो पता नहीं क्या बन गया है, होटल है कोई शायद का। और ये ना पुराना होटल है, सबसे काफ़ी ज़्यादा पुराना होटल मेहरा, मतलब मेहर होटल है। और यहीं इसके साथ में ही इन्हीं की है, वो भी सैलून है, और वहीं पर मैंने कटिंग करवाई थी, तो काफ़ी पुराना है। ये आधा इधर ऊपर है, ये देख सकते हो आप यहाँ से। अच्छा ये अलग है भाई, इधर कोई अलग है, लेकिन ये अलग है, ये दिखा रहा हूँ मैं आपको। तो बस गांधी चौक से कोई 100 मीटर की दूरी पर सामने गांधी चौक है यहाँ बस। और ये करली टॉप यहाँ पे करवाई थी उस दिन मैंने कटिंग अंदर, तो बस आप सामने देख सकते हो आप। तो ये इन्हीं के होटल है ऊपर छोटे छोटे, तो काफ़ी अच्छा है यार, है ना। ये जो नीचे आपको दिख रहा है ना, ये है पेड पार्किंग। यहाँ पे आप अपनी टैक्सी, अगर आपने होटल में रूम लिया है और उनके पास पार्किंग नहीं है तो आप यहाँ पे पेड पार्किंग करो, ले सकते हो। मतलब यहाँ पे अपनी टैक्सी लगाओ, पर्ची कटवाओ और बस टाटा बाय बाय ख़त्म। तो बस मैं गांधी चौक पहुँच गया यार। यहाँ से नीचे हमारा बाथरी साइड दिखता है, जब हम घर को जाते हैं तो ये दिख रहा होगा ना नीचे, तो यहीं से होकर जाते हैं, यहाँ से सब दिखता है। और यहाँ आगे बस गांधी चौक है, वहाँ पर हम पहुँचने वाले हैं। यहाँ से मैं अब आपको दिखाने वाला हूँ, शायद से ये थोड़ा सा ज़्यादा लंबा हो गया है, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है इसमें। तो दोस्तों हम पहुँच ही गए, बस ये स्टार्टिंग है मेन बाज़ार की। बस यार ये शोर शराबा ना, इससे मैं बड़ा दुखी होता हूँ पता है। और वहाँ से मुड़कर आपको ये नीचे सड़क जो कि जाती है बस स्टैंड के लिए, ये जब वन वे होता है ना तो यहाँ से सुभाष चौक से होकर आप गांधी चौक और वहाँ से मुड़ के यहाँ नीचे से बस स्टैंड, ऐसा ऐसा कुछ होता है जो कि रूल्स आपको फॉलो करने ही पड़ते हैं, करने भी चाहिए। इंसान हो आपको रूल्स में रहना ही पड़ेगा। पशु को रूल में रखा जाता है यार, आप तो आदमी हो है ना, हम तो आदमी हैं, आप नहीं सॉरी हम भी। तो यहाँ पर भी चर्च है, वो मैं आपको कभी बाद में दिखाऊंगा। फ़िलहाल हमारा मेन मुद्दा, मेन मकसद था यहाँ तक आने का, तो वो मैंने कंप्लीट करके आपको दिखा दिया। तो ये कुछ कपड़े की दुकानें हैं और ये हमारा पसंदीदा। तो बस तो दोस्तों पहुँच गए हम गांधी चौक में। और ये है, जब मैं गर्म सड़क से होकर आता हूँ तो वहाँ निकलता हूँ, और आज यहाँ से आया तो इधर यहाँ पर पहुँचा। तो ये कुछ बैठने के लिए है, बेंच वगैरह लगे हुए, तो हम तो बैठने वाले फ़िलहाल हैं नहीं। और ये ऊपर जो सड़क जा रही है, ये जहाँ मैं कभी कभी ना आपको मैं दिखाता मोती टिब्बा जाता हूँ ना, तो ये सड़क जाती है वहाँ, लेकिन ये आर्मी के अंडर एरिया है तो थोड़ा यहाँ आने जाने का उतना अलाउड नहीं है। मतलब आपको या तो यहाँ से आना, इस साइड से आना पड़ेगा या तो गर्म सड़क से, तो बस। और ये ऊपर जो रास्ता है गांधी जी के बिल्कुल पीछे से, जहाँ से ये पिकअप आ रही है, ये जाता है खजियार के लिए, और जो नीचे है वो जाता है पंचपुला के लिए। तो ऐसा ऐसा है। और ये हमारे Gandhi ji hotel Dalhousie, Dalhousie cafe, तो यही शान है यहाँ की मतलब। और ये है चर्च अंदर, यहाँ तो मैं अभी जाऊँगा नहीं क्योंकि ये लंबा हो जाएगा, तो यहाँ जाएंगे हम बाद में। और वैसे भी लॉक लगा हुआ है यार। तो बस ऐसा ऐसा हमारा गांधी चौक है कुछ। वो है गली गैंग, कहाँ जा रहे हैं ये? हमला हो गया, हमला। देखो गैंगस्टर यो मैन, ये पीछे ये जो आ रहा है ये कैसा कुत्ता है यार, देखना खतरनाक है नहीं। तो दोस्तों पहुंच गया था मैं गांधी चौक में, और अगर आपको पसंद आया हो, मतलब ठंडी सड़क से मैंने आपको दिखा दिया गांधी चौक ना, ऐसा ऐसा था यहाँ पे। तो बस अब फिलहाल यहाँ ज़्यादा देर रुक कर मैं क्या करूँगा, कोई जानने पहचानने वाला भी है नहीं, और जो है वो अभी ड्यूटी पर होंगे, तो फिर हम चलते हैं वापस। लेकिन अब हम यहाँ से नहीं जाएंगे, अब जाएंगे हम इधर से। तो वो तो मैं आपको दिखाऊंगा नहीं क्योंकि काफ़ी लंबा हो जाएगा। और मैंने बताया कि हम एक ना एक दिन, मतलब जब मैं फ्री होऊंगा तो चर्च भी आएंगे, तो चर्च का भी मैं आपको दिखाऊंगा। और यहाँ से खजियार भी जाएंगे, खजियार का भी दिखाऊंगा। मतलब जहाँ जहाँ बहुत बहुत कुछ है एक्सप्लोर करने को भी, तो वो सब दिखाऊंगा मैं आपको, ठीक है। तो बस लाइक करना है, कमेंट करके बताना है और शेयर करना है।